क्या है, ये हमारे पास एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है जो अपनी रिक्वायरमेंट के लिए इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉलेशन के लिए मैंने इसका Setup ले लिया है यूएसबी में और यूएसबी को मैंने अपनी लैपटॉप के साथ यूएसबी पोर्ट के साथ अटैच कर लिया है। अब मैं दिस पीसी में जाऊंगी और यहाँ मेरे पास मेरी फ्लैश का शो हो रहा है यूएसबी ड्राइव डी के नाम से। मैं इस पर क्लिक करूँगी और यहाँ से Microsoft Office को राइट क्लिक करके मैं कॉपी कर लूँगी। इसके बाद मैं दिस पीसी में जाऊँगी। सी में जो है वो आपने कुछ भी सेव नहीं करना, ना फाइल ना फोल्डर, क्योंकि ये आपके पास विंडो के लिए यूज़ होती है। आपके पास कोई और ड्राइव ई एफ के नाम से अवेलेबल है, आप उस पर क्लिक करो। यहाँ हम राइट क्लिक करेंगे और यहाँ हम इसको पेस्ट कर देंगे। ये देखिए, ये अभी पेस्ट होगा, कुछ टाइम लेगा इसको पेस्ट होने में। और आपको बता देती हूँ, ये हमारे पास डेस्कटॉप है, ठीक है, और डेस्कटॉप में ये हमारे पास सर्च विंडो है जिसमें हम कुछ भी लिख के सर्च कर सकते हैं, ठीक है। और ये हमारे पास जब विंडो इंस्टॉल करते हो तो एडमिन, दिस पीसी, नेटवर्क और रिसाइकल बिन, ये चार फोल्डर्स जो है वो ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाते हैं। बाकी यूज़र अपनी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए एप्लीकेशन जो है वो इंस्टॉल करता है। और आप इसके ऊपर राइट क्लिक करोगे, एक मेन्यू ओपन होगा जिसके ऊपर न्यू का वर्ड आ रहा है। ये फोल्डर होता है, ठीक है, ये फोल्डर है। अब आप इस फोल्डर का नाम चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मैं इस फोल्डर का नाम न्यू रख लेती हूँ, ठीक है, या आईसीएस रख देती हूँ, ठीक। अब इस फोल्डर को क्लिक करोगे तो आपके पास यहाँ पे आप बेशुमार फाइल्स रख सकते हैं अपनी, ठीक है। आप इस फोल्डर में जो भी फाइल सेव करना चाह रहे हो आप उस फाइल को सेव कर सकते हो। कोई फाइल यहाँ पे रख सकते हो, या फोल्डर के अंदर एक और फोल्डर क्रिएट करना चाह रहे हो तो वो भी कर सकते हो। राइट क्लिक किया, ये देखिए ये न्यू और एक और फोल्डर, फोल्डर में आप फोल्डर भी क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। ये मैं आपको उतनी देर में चेक करते हैं, पेस्ट हो चुका है, थोड़ा सा रह गया इसकी कॉपी करने में। ये आफ्टर इसकी कॉपी के बाद मैं इसकी इंस्टॉलेशन बताऊंगी कि इसकी इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं। जी, ये कॉपी हो गया। यहाँ पर देखिए Microsoft Office 2010, मैं इसके ऊपर क्लिक किया, यहाँ पे Setup लिखा आ रहा है, ये मैंने Setup के ऊपर क्लिक करूँगी। यहाँ पर मैं येस क्लिक करूँगी एक विंडो के ऊपर और नेक्स्ट मेरे पास ये आ जाएगा। थोड़ा सा वेट करने प्रोसेसिंग होगी। अगर मेरे पास यहाँ पे कोई फाइल मिस होती तो Setup जो है वो इंस्टॉल नहीं होना था, कोई एरर दे देना था उसने मुझे। यहाँ पे आई एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करूँगी और कंटिन्यू करूँगी। यहाँ पे इंस्टॉल नाउ करूँगी। मेरे ऑलरेडी इंस्टॉल है इसलिए मैं इसको इंस्टॉल नहीं करी। जैसे आप इंस्टॉल नाउ करोगे तो आप लोगों के पास Microsoft Office जो है वो इंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। ये था Microsoft Office का इंस्टॉलेशन का मेथड।